आज आप देखोगे इंस्टेंट गीजर्स का मेगा कंपैरिजन और यकीनन आपने ऐसा वीडियो पहले कभी नहीं देखा होगा। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। आप सबको भगवान बहुत खुश रखे। आज के वीडियो में हम इन तीनों गीजर्स का परफॉर्मेंस टेस्ट करने वाले हैं। इस वीडियो में मैंने इंक्लूड किया है बजाज का बिल्कुल लेटेस्ट लॉन्च हुआ हुआ एरेनो मॉडल जो कि थ्री लीटर कैपेसिटी में आता है। उसके बाद हमारे पास है हैवेल्स का इंस्टैनियो थ्री लीटर कैपेसिटी में आने वाला इंस्टेंट गीजर, और उसके बाद है Racold ब्रांड का बिल्कुल नया नवेला geyser Altro i plus temperature controlling setting के साथ आता है। इसकी भी कैपेसिटी है थ्री लीटर, यानी कि ये सारे गीजर थ्री लीटर कैपेसिटी में आते हैं और थ्री किलो वाट का लोड लेते हैं। इस वीडियो में इन तीनों गीजर्स के प्राइस और सभी फीचर्स के बारे में भी आपको बताऊंगा। अगर आपको इनमें से कोई खरीदना है तो आपके पास पूरी जानकारी होनी चाहिए। इनका परफॉर्मेंस टेस्ट शुरू करने से पहले हमें ठंडे पानी का टेम्परेचर लेना है। ठंडे पानी का टेम्परेचर लेने के बाद अब करते हैं तैयारी इनको चलाने की। तो सारा सेटअप यहाँ पर रेडी हो चुका है। सबसे पहले हम बजाज के इस गीजर को ऑन करेंगे। तो यहाँ पर सारी सेटिंग हो चुकी है, हम इसको पहले ऑन ही करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टॉप वॉच जैसे ही ऑन हुई, मैंने यहाँ पर बटन ऑन कर दिया, गीजर यहाँ पर ऑन हो चुका है। हीटिंग मोड का यहाँ पर इंडिकेटर हमें मिल रहा है। और यहाँ पर मैं एक बात बताना चाहूंगा कि हमने इन गीजर्स को 230 की सप्लाई के ऊपर सेट करके टेस्ट करना है। तो यहाँ पर मैं वोल्टेज यहाँ पर एडजस्ट कर रहा हूँ, आप देख पा रहे हो कि 230 के आसपास मैंने बिल्कुल यहाँ पर वोल्टेज को सेट कर दिया है। और जो लोड ले रहा है ये गीजर बिल्कुल एक्यूरेट 3000 what के आसपास चलता हुआ। तो इस टेस्टिंग से हमें यहाँ पर यह पता लगेगा कि ये जो बजाज का गीजर है ये तीन लीटर पानी को गर्म करने में कितना टाइम लेता है, कितनी बिजली खाता है और किस टेम्परेचर पर पानी को गर्म करने के बाद ये कट ऑफ होता है और रनिंग में किस डिग्री से पानी को देता है, वो भी हम इस टेस्टिंग में देख लेंगे। तो यहाँ पर अभी मुझे ऐसा लगता है कि कुछ समय लगेगा कट ऑफ होने में, जब तक मैं आपको बजाज के इस बिल्कुल लेटेस्ट गीजर के बारे में कुछ खास बातें बताता हूँ। यह है बजाज का शील्ड सीरीज का इंस्टेंट गीजर, मॉडल नंबर है इसका एरोनो, थ्री लीटर कैपेसिटी में आता है। ये आपको वन लीटर कैपेसिटी में भी मिल जाएगा। तीन किलो वाट का लोड लेता है, जैसे कि आप मीटर के ऊपर देख रहे हो, तीन किलो वाट का बिल्कुल एक्यूरेट लोड ले रहा है ये। अच्छा, इसमें आपको सर्ज प्रोटेक्शन मिल जाती है, यानी कि 4.5 किलो वाट का अगर मान लो सर्ज आता है तो भी ये उसको झेल लेगा। इसकी खास बातें हैं कुछ, ये मैं आपको ज़रूर बताऊंगा इस वीडियो में। इसमें जो हीटिंग एलिमेंट लगाया गया है बजाज की तरफ से, वो एक नॉन स्टिक हीटिंग एलिमेंट है, यानी कि स्केलिंग को प्रिवेंट करता है। जो खार खारा पानी होता है वो उस पर चिपकेगा नहीं, खार नहीं जमेगी उसके ऊपर, स्केलिंग नहीं आएगी। तो ये एक अच्छी चीज़ है। उस हीटिंग एलिमेंट के ऊपर बजाज की तरफ से छः साल की वारंटी है। ये उससे भी अच्छी चीज़ है। आपको एक ऐसा गीज़र मिल रहा है इंस्टेंट टाइप में जिसके हीटिंग एलिमेंट के ऊपर छः साल की वारंटी है, यानी कि इनर टैंक से भी ज़्यादा वारंटी दे रहा है बजाज अपने हीटिंग एलिमेंट के ऊपर, और उसका कारण है वो नॉन स्टिक कोटिंग। उसके बाद अगर स्टेनलेस स्टील की बात करें तो इसका जो इनर टैंक है वो हाई ग्रेड स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है, उसके ऊपर बजाज वाले देते हैं पाँच साल की वारंटी और ओवरऑल प्रोडक्ट के ऊपर चार साल की वारंटी देता है बजाज, जिसमें इसका थर्मोस्टेट भी शामिल है, यानी कि इसमें जो भी कुछ लगा हुआ है वो सब कुछ शामिल है चार साल की वारंटी में। और यहाँ पर एक बात और बता दूं, अगर आप वो कोटिंग देखना चाहते हैं जो बजाज वालों ने हीटिंग एलिमेंट के ऊपर करी है, इसका टैंक देखना चाहते हैं, बेसिकली अगर आप इसका INSIDE VIEW देखना चाहते हैं तो आपके स्क्रीन के ऊपर एक थंबनेल डांस कर रहा है, इस वीडियो में आपको इसका INSIDE VIEW दिखेगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप इसको ज़रूर देखिए। उसके बाद इसकी आउटर बॉडी की बात करें तो ये जो बॉडी आपको दिख रही है व्हाइट कलर की, ये प्लास्टिक की बॉडी है, शॉक प्रूफ रहती है, रस्ट प्रूफ रहती है। और सेफ्टी वॉल्व, ये देखिए यहाँ पे आपको सेफ्टी वॉल्व भी मिल जाता है, यानी कि सेफ्टी के सारे फीचर्स इसके अंदर बजाज वालों ने दिए हैं। अच्छा, इनकी ये जो कनेक्टिंग पाइप्स हैं और इंस्टॉलेशन के बारे में अगर मैं बात बताऊं तो इसके बॉक्स में आपको कनेक्टिंग पाइप्स नहीं मिलते हैं। जब आप इसकी इंस्टॉलेशन बुक करवाओगे तो वो टेक्नीशियन साथ में लेके आते हैं। अच्छा, प्राइस की यहाँ पर बात करें तो प्राइस, ये गीज़र अभी चार हज़ार रुपये के आसपास मैंने ख़रीदा है और आप देख सकते हैं इसको चलते हुए काफ़ी समय हो गया। तो मैं जैसे ही ये कट ऑफ करेगा पहले मैं इसको बंद करूँगा, बाद में इसका ये देखिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गीज़र कट ऑफ हो चुका है और तीन मिनट तैंतीस सेकंड लगे हैं इसको तीन लीटर पानी को गर्म करने में। और जो पानी का टेम्परेचर था वो आपने सबने देखा, बहुत ज़्यादा ठंडा पानी है आज और लगभग तेरह या चौदह डिग्री के आसपास पानी है, काफ़ी ज़्यादा ठंडा पानी है। तो ऐसे में इसको गर्म होने में इसने लगा दिए हैं तीन मिनट तैंतीस सेकंड और जो बिजली इसने खा ली है इन तीन मिनट तैंतीस सेकंड में ज़ीरो पॉइंट वन सेवन यूनिट। तो यहाँ पर दोस्तों इसकी जो परफॉर्मेंस है आपने देख लिया, ऑटो कट ऑफ का फीचर भी तरीके से काम करता है और ये कलर चेंजिंग एलईडी लाइट है जो ये भी बहुत प्यारी लगती है, क्योंकि दो इंडिकेटर अलग अलग नहीं दिए हैं, एक ही है, वापस में कलर चेंज करता है, पहले ग्रीन था अब हो गया है रेड। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, इसी में हम इसका रनिंग हॉट वाटर टेस्ट भी कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने देख लिया कि ऑटो कट कितने टाइम में होता है और कितनी बिजली खाता है। अब मैं इसको ऑन करने लगा हूँ। तो यहाँ से मैं जब पानी ऑन करूँगा तो हमें जो भी हाईएस्ट टेम्परेचर मिलेगा पहले हम वो देखेंगे। तो ये देखिए आप टेम्परेचर सेंसर को बिल्कुल मैंने वहाँ पे प्लेस किया है और पानी में धुएं देखिए आप कितनी ज़्यादा गर्म इसने पानी को कर दिया है। आप टेम्परेचर सेंसर को भी दिखाएं ताकि टेम्परेचर मीटर पे जो रीडिंग आएगी वो हमें यहाँ पर बेसिकली कलेक्ट करनी है। तो आप देख सकते हैं कि इसने पानी को 78.1 मुझे रीडिंग मिल रही है, 78.9 के आसपास मिल रही है, 79 के आसपास मिल रही है। गीज़र अभी भी बंद ही है, और आप रीडिंग देख सकते हैं बहुत ज़्यादा इसने पानी को गर्म किया है, मात्र साढ़े तीन मिनट में अठहत्तर डिग्री के आसपास पानी इसमें से निकलता हुआ। तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मैं इसको बोल सकता हूं कि ये जो बजाज का नया गीज़र है काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। अब ये रीडिंग वापस जा रही है तो अब हम इसका टैप पूरी तरह से ओपन कर लेंगे। और दोस्तों यहाँ पर अब हम चेक करने वाले हैं कि ये बजाज का गीज़र रनिंग कंडीशन में कितने डिग्री पर पानी को प्रोवाइड कर सकता है। तो आप देख सकते हैं अब गीज़र दोबारा से ऑन हो गया है, क्योंकि ठंडे पानी की मात्रा अब इसमें बढ़ गई है, क्योंकि हमने काफ़ी पानी निकाला भी है। अब हम इस 25 लीटर की बाल्टी को, ये सारी बाल्टियां 25 लीटर की हैं दोस्तों, इन 25 लीटर की बाल्टी को हम पूरा ऊपर तक भरने वाले हैं और इसी बीच में हमें ये भी पता लगेगा कि ये रनिंग में कितने डिग्री पर पानी को देता रहता है। आप देख सकते हैं जैसे जैसे ठंडे पानी की मात्रा इसके अंदर बढ़ती चली जा रही है तो टेम्परेचर भी कम होता जा रहा है हॉट वाटर का। तो यहाँ पर जो मैक्सिमम हमें टेम्परेचर मिला था वो लगभग 79 डिग्री के आसपास था और अब हमें रनिंग में जो हॉट वाटर मिलेगा उसका टेम्परेचर यहाँ पर हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो लगातार 30 डिग्री के आसपास से पानी आता हुआ, और ये परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी मैं कह सकता हूँ, क्योंकि ठंडे पानी की जो इसमें वो थी ना टेम्परेचर, वो सब आपने देखा कि 13 डिग्री के आसपास पानी था वो, और उसको ये कितना डिग्री उठा रहा है आप देखिए। फिलहाल की स्थिति में इसने लगभग 17 डिग्री पानी का टेम्परेचर अप किया है। अच्छा, ये बात इसीलिए भी है क्योंकि हमने इसको ऑटो कट ऑफ होने के बाद पानी निकाला है। अगर मैं अपनी यूजुअल टेस्टिंग्स की तरह फ्रेश मतलब चलाते ही टूटी खोल दूं यहाँ से, तो यहाँ पर थोड़ा सा फर्क आपको ज़रूर मिलेगा, लेकिन वो फर्क हमें ना लगे इसलिए मैं यहाँ तक पूरा भरूंगा इसको, ताकि हमें प्रॉपरली यहाँ पर रीडिंग्स मिल जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसमें लगभग 30 डिग्री को फिलहाल यहाँ पर मेंटेन करके रखा हुआ है और लोड आप देखिए पूरा 3000 वॉट का चलता हुआ, और यहाँ पे देखिए आप 230 की बिल्कुल सप्लाई यहाँ पर है। तो यहाँ पर दोस्तों जो ये रीडिंग्स हैं, ये जो परफॉर्मेंस है, ये सारी चीज़ें 230 की सप्लाई के ऊपर ही हम इसलिए चेक करते हैं क्योंकि कंपनीज जो हैं वो भी 230 के हिसाब से ही सारी चीज़ें बताती हैं या लिखती हैं बॉक्स के ऊपर। तो यहाँ पर इसीलिए हम भी 230 के आसपास वोल्टेज को रख के इसको चेक करने की कोशिश करते हैं किसी भी अप्लायंस को या फिर प्रोडक्ट को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 13 एम्पेयर का ये लोड ले रहा है, बहुत तेज़ी से बिजली खा रहा है और पानी मतलब अभी भी काफ़ी गर्म आता हुआ और 30 डिग्री, बिल्कुल 30 डिग्री के आसपास यहाँ पर पानी हमें मिलता हुआ। और परफॉर्मेंस मैं इसको कह सकता हूँ रनिंग में हॉट वाटर अगर आपको चाहिए, मतलब ऐसा पानी चाहिए ठंड के दिनों में, जनवरी में मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आज तारीख है तीन, तीन तारीख को ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और बहुत ज़्यादा सर्दी है दिल्ली में, और अगर मैं पानी में हाथ लगाऊँ तो बहुत ही बेहतरीन पानी, ये कुनकुना पानी है। मतलब पानी का टेम्परेचर मैं आपको बताऊं तो मेरे को यहाँ से अब हाथ हटाने का दिल नहीं कर रहा है क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है। तो ये मतलब एक बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस मैं कह सकता हूँ और एक ऐसा अच्छा ऑप्शन है अगर आप इसको किचन वगैरह में लगाते हो तो जो महिलाएं हैं किचन में काम करती हैं उनके लिए ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 29.6, तो यानी लगभग लगभग ये 30 डिग्री के आसपास पानी का जो टेम्परेचर है रनिंग कंडीशन में उसको मेंटेन कर रहा है। तो चलिए इसको फिलहाल मैं चलने देता हूं ऐसे ही, क्योंकि जब तक ये पूरी बाल्टी भर नहीं जाएगी तब तक हम इसको यहाँ पर कंसीडर करते रहेंगे और तभी हमें परफॉर्मेंस का पता लगेगा। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं दोस्तों बाल्टी ऊपर तक भर चुकी है और अभी भी उतना ही गर्म पानी आ रहा है जितना हमने पहले देखा था, यानी कि 30 डिग्री के आसपास ही पानी का टेम्परेचर यहाँ पर है। तो मैं यहाँ से पहले इसको बंद करता हूँ और ये स्विच भी बंद कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं 29.3, लगभग लगभग 30 डिग्री के आसपास से यहाँ पर हमें पानी दिया है रनिंग कंडीशन में बजाज के इस गीज़र ने, और इसलिए मैं कह सकता हूँ कि ये बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है क्योंकि ठंडे पानी का टेम्परेचर लगभग 13 डिग्री के आसपास था। तो चलिए बजाज की टेस्टिंग पूरी हो चुकी है, अब हम करेंगे हैवल्स के गीज़र को टेस्ट। हैवल्स का गीजर चलने के लिए बिल्कुल तैयार है, इसका सॉकेट हमने यहाँ पर लगा लिया है, रीडिंग्स बिल्कुल जीरो कर लिए हैं। तो पहले हम यहाँ से करते हैं स्टॉप वॉच को ऑन और फिर करेंगे इस गीजर को ऑन। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हमने गीजर को कर दिया है ऑन और ये देखिए ये जो रिंग लाइट है बड़ा ही प्यारा लगता है, ब्लू कलर में इंडिकेट करता है। ये करता है हीटिंग मोड को इंडिकेट, जब ऑटो कट होगा तो दूसरे कलर में ग्लो करेगा। यहाँ पर आप देखिए दोस्तों जो इनपुट वोल्टेज है वो 230 के आसपास हमने यहाँ पर सेट कर लिया है और 230 के आसपास आप देख सकते हैं कि ये गीजर लगभग लगभग 70-75 वॉट कम चल रहा है। जो इसकी रेटेड पावर है वो 3000 वॉट है, लेकिन उससे ये थोड़ा सा कम चल रहा है, जबकि इनपुट वोल्टेज बिल्कुल 230 के आसपास हमने सेट कर रखी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि बजाज का गीजर बिल्कुल 3000 वॉट के ऊपर चल रहा था, स्लाइटली थोड़ा सा ऊपर ही ले रहा था वो लोड, लेकिन यहाँ पर आपको थोड़ी सी कमी देखने को मिल रही है रनिंग लोड में। और यहाँ पर दोस्तों अब ये कितना टाइम लेगा तीन लीटर पानी को गर्म करने में, ये तो हम देखेंगे ही। तब तक मैं हैवल्स इंस्टैनियो के बारे में आपको कुछ खास बातें बता देता हूँ। ये हैवल्स का इंस्टैनियो मॉडल है, बहुत ही ज़्यादा चर्चित मॉडल है ये, इसके बारे में मतलब लगभग सब जानते ही हैं। Havells Instanio three litre capacity में मेरे पास ये मॉडल है, इंस्टेंट गीजर है। ये आपको वन लीटर में भी मिल जाएगा, इवन कि ये बड़ी कैपेसिटी में भी सेम लुक आती है। अच्छा, हमारे पास जो मॉडल है वो तीन हज़ार वॉट का है, आप देख सकते हो लगभग तीन हज़ार वॉट पे ही ये चल रहा है। इसमें आपको 4.5 किलो वाट वाला भी एक ऑप्शन मिल जाता है, तो आप कोई सा भी ले सकते हो, लेकिन उसके लिए फिर आपको मतलब ये मान के चलो कि बिजली ज़्यादा खाएगा वो। उसके बाद इसकी जो खास बातें हैं, तो यहाँ पर आउटर बॉडी की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ड्यूल कलर में आता है और प्लास्टिक की आउटर बॉडी है, शॉक प्रूफ रहती है, रस्ट प्रूफ रहती है। इनर टैंक जो है वो इसका स्टेनलेस स्टील का है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। ये मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हमने इसका INSIDE VIEW देखा है और आपको भी दिखाया है वीडियो के अंदर। अगर आप देखना चाहते हो इसके अंदर किस क्वालिटी का सामान लगाया है हैवल्स वालों ने, तो आप ये वाला वीडियो देख सकते हो जिसका थंबनेल आपके स्क्रीन के ऊपर फ्लैश कर रहा है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके बाद यहाँ पर एक खास बात और है, जो ये कनेक्टिंग पाइप्स होते हैं ये बॉक्स के अंदर ही आपको मिलेंगे, तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। और यहाँ पर आप देखिए सेफ्टी बॉल इसमें भी आपको लगा हुआ मिल जाता है। वारंटी की यहाँ पर बात करें, प्राइस की अगर बात करें तो ओवरऑल प्रोडक्ट के ऊपर हैवल्स की तरफ से दो साल की वारंटी आपको मिलेगी और जो इसका इनर टैंक है स्टेनलेस स्टील वाला, उसके ऊपर पाँच साल की वारंटी देता है हैवल्स। और जैसे कि मैंने आपको बोला, ये सारी चीज़ें आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस वीडियो में देख सकते हैं किस क्वालिटी का यहाँ पर टैंक है, जो भी है मतलब। और इसके प्राइस की अगर बात करें तो प्राइस यहाँ पर ये जो तीनों गीज़र आप देख रहे हो इनसे इन इसका प्राइस थोड़ा सा कम है। ये लगभग लगभग आपको पैंतीस सौ रुपये के आसपास मिल जाता है। अभी करंट प्राइस जानने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में विजिट करना है, लिंक आपको दे रहा हूँ, जो भी करंट प्राइस चल रहा है वो आपको वहाँ से पता लग जाएगा। परफॉर्मेंस कैसी देता है ये ये भी अब हमें लाइव ही पता लगेगा। तो आप देख सकते हैं इस गीज़र को चलते हुए तीन मिनट का समय पूरा होने वाला है और ये गीज़र अभी भी हीटिंग मोड पर है और सप्लाई दो सौ तीस के ऊपर बनी हुई है। मैं यहाँ पर बिल्कुल रेडी हूँ स्टॉप वॉच को यहाँ से बंद करने के लिए, क्योंकि जैसे ही इंडिकेटर कलर चेंज करेगा मैं यहाँ पर स्टॉप वॉच को बंद कर दूंगा, जिससे हमें ये पता लगेगा कि इसने कितना टाइम लिया पानी को गर्म करने में, जो इसके अंदर तीन लीटर पानी भरा हुआ है, क्योंकि टैंक जो है वो भरे ही रहते हैं किसी भी गीज़र के। तो ऐसे में यहाँ पर आप देखिए कि उतना ही टाइम अब होने वाला है जितना बजाज ने लिया था। तो अब ये भी देखना काफ़ी दिलचस्प रहेगा। जी हाँ, बजाज का जो गीज़र है ये देखिए, तो यहाँ पर बहुत ही स्लाइटली सा यहाँ पर आपको फ़र्क दिखेगा। तो ये आ, हो सकता है एक सेकंड मैंने डिले करा हो, तो तीन मिनट पैंतीस सेकंड इस गीज़र ने लिए हैवल्स के ऑटो कट होने में। तो यहाँ पर दोस्तों बहुत ही बेहतरीन कलर का, ये देखो ऑरेंज कलर का जो इंडिकेटर कलर चेंज होता है ना इसका, ये बहुत प्यारा लगता है। और यहाँ पर आप देखिए अब इसने इतने टाइम में बिजली कितनी खाई है, तो यहाँ पर आप दिखाएं दोस्तों, देखिए दोस्तों यहाँ पर 0.17 यूनिट्स इसने कंज्यूम कर लिए हैं। अब आप मुझे ये बताइएगा कि बजाज वाले ने कितने किए थे, ठीक है। और अब बारी है, ये सारी चीज़ें हमने देख ली, ऑटो कट ऑफ हो गया, सब कुछ बढ़िया तरीके से हो गया। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि ये पानी को कितने टेम्परेचर के ऊपर इसने गर्म किया है और इस चीज़ में अब ये बजाज से जीत पाएगा या नहीं जीत पाएगा वो देखते हैं। तो यहाँ पर टैप को ऑन, ऑन करते हैं। तो टैप को मैंने थोड़ा ही ऑन किया, उसमें भी पहले थोड़ा ही ऑन किया था क्योंकि हमने मैक्सिमम टेम्परेचर लेना है। तो आप देख सकते हैं पानी में से जो भाप उठती हुई, तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर तेज़ गर्म पानी हैवल्स ने किया है। तो ये मैं थोड़ा सा खोल ही लेता हूँ ज़्यादा इसको। तो वहाँ पर आप देखिए टेम्परेचर मीटर के ऊपर आपको रीडिंग्स मिलेंगी पानी की, जो आप साफ साफ देख पा रहे हो। 72.8 के आसपास रीडिंग आई है, 73 लगातार बढ़ती चली जा रही है क्योंकि हैवल्स का गीजर है, इसने बहुत तेजी से पानी को गर्म किया है। मतलब गर्म करने में लगभग उतना ही। अब देखिए आप यहाँ पे ये दोबारा से ऑन हो गया, ठीक है, और जो टेम्परेचर गया है वो 73 लास्ट गया है, उससे ऊपर नहीं गया है। और मतलब इसने अब आप देखो, अब मैं इसका टैब यहाँ से पूरा ओपन कर देता हूँ क्योंकि जो मैक्सिमम टेम्परेचर हमने देखना था वो देख लिया। तो यहाँ पर जो मैक्सिमम रीडिंग आएगी वो यहाँ पर आएगी। तो आप देखिए जो भी मैक्सिमम होगी हम उसी को कंसीडर करने वाले हैं। तो 3.9 मैंने यहाँ पर मैक्सिमम देखी है रीडिंग, और अब जो रीडिंग है वो धीरे धीरे ज़रूर कम होती जाएगी, क्योंकि जैसे जैसे हम इसमें से पानी निकालते जा रहे हैं तो वहाँ पर उसका टेम्परेचर भी कम होना स्वाभाविक है, क्योंकि टैंक के अंदर फिर ठंडा पानी जो है वो मिलना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों अब जैसे बजाज के गीज़र में हमने ये 25 लीटर की बाल्टी भरी थी, तो ये भी 25 लीटर की बाल्टी है और इसको भी हम पूरा यहाँ तक ही भरेंगे और फिर देखेंगे कि इस 25 लीटर पानी को जब हम निकालते हैं तो यहाँ पर हमें एवरेजली क्या रीडिंग मिलती है रनिंग में हॉट वाटर की, तभी हमें पता लगेगा कि कौन सा जो वाटर हीटर है आपस में अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आप सब कुछ लाइव देखते हुए कि यहाँ पर किस तरह से हैवल्स का ये गीज़र परफॉर्म कर रहा है, और फिलहाल जो रीडिंग है वो 35 के आसपास आपको दिख रही है मीटर के ऊपर। अब ये धीरे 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 कम होती जा रही है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ मैं और दिखाना चाहूँगा आपको कि 230 की बिल्कुल सप्लाई है यहाँ पर, बट ये जो गीज़र है थोड़ा सा वाटेज कम ले रहा है बजाज के कंपैरिजन में। तो ये चीज़ आपको देखिए, समझिए, और परफॉर्मेंस जो है वो तो आपको यहाँ पर पता लग ही जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपने सब कुछ देख लिया और अब हमें वेट करना है इस बाल्टी के भरने का, और बाल्टी जो है लगातार भरती जा रही है पानी से। और इसमें मैं अगर देखूं तो पानी का टेम्परेचर बिल्कुल उतना ही है, आप देख सकते हो मीटर के ऊपर, और बिल्कुल मतलब सर्दी <laughs> इतनी है कि जेब में से हाथ निकालो तो बहुत ठंड लगती है। तो और यहाँ पानी के अंदर हाथ रख के बहुत अच्छा लग रहा है। तो आप देख सकते हो 29 के आसपास टेम्परेचर आ चुका है पानी का, और मतलब अच्छी है परफॉर्मेंस इसकी, मैं बुरा नहीं बोल सकता इसको, क्योंकि जो ठंडे पानी का टेम्परेचर है वो 13 डिग्री के आसपास है, और इतने ज़्यादा ठंडे पानी को इतना ज़्यादा गर्म कर देना, वो भी रनिंग कंडीशन में, ये बहुत अच्छी परफॉर्मेंस को दर्शाता है। आप देख सकते हो 29 का मतलब समझते हो आप दोस्तों, 16 से 17 डिग्री पानी के टेम्परेचर को ये अप कर रहा है। अब यहीं पर बताऊं पावर कंजम्पशन की, तो पावर कंजम्पशन आप देख पा रहे हो बहुत तेज़ी से यहाँ पर हो रहा है, क्योंकि देखो 3 किलो वाट का जो है लोड वो बहुत तेज़ी से ही बिजली खाता है। अच्छा, इसमें जो 4.5 केबी वाला आता है, अगर हम वो लगा लेंगे ना तो वो और भी तेज़ी से बिजली खाएगा। तो ऐसे में ये सब चीज़ें भी आप ध्यान रखो। और इसमें ये भी होता है कि देखो, ये मैं आपको कई बार बता चुका हूँ कि अगर आपको इससे भी तेज़ गर्म पानी चाहिए रनिंग में तो आप नल को थोड़ा सा टाइट कर दो। तो फिलहाल हमने जो टेस्टिंग करनी है वो पूरे पे ही करनी है, क्योंकि हम उसी तरह से सबको यहाँ पर टेस्ट करने वाले हैं। तो फिलहाल देखिए आप, बाल्टी जो है वो लगभग लगभग आधी हो गई हो गई है, तो इतना ही वेट हमें और करना है और ये भी हमारी जो टेस्टिंग है पूरी हो जाएगी। और रनिंग में हॉट वाटर टेम्परेचर जो है कितने पे ये देता है वो भी हमें पता लग जाएगा। तो चलिए थोड़ा सा वेट करते हैं, इसको फिलहाल चलने देते हैं।
तो हैवल्स के गीज़र को चलते हुए काफ़ी टाइम हो गया और आप देख सकते हैं बाल्टी यहाँ पर भरने ही वाली है। और ये जो एवरेजली टेम्परेचर दे रहा है रनिंग में वो दे रहा है 28.5 के आसपास, जो हमने यहाँ पर एनालाइज किया है। और बजाज के गीज़र से ये थोड़ा सा कम गर्म पानी देता हुआ, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं साफ साफ ये लोड भी थोड़ा सा कम ले रहा है। तो ऐसे में सारी चीज़ें आपको प्रैक्टिकल यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ, बट फिर से मैं कहूँगा कि ये भी टेम्परेचर कम नहीं है, इसमें भी जो मतलब आप बहुत आराम से काम कर सकते हो, इसमें आपको बिल्कुल भी ये पानी ठंडा नहीं लगने वाला है क्योंकि ये गर्म ही पानी है। तो यहाँ पर ये देखिए आप, तो यहाँ पर मैं इसको बंद कर रहा हूँ टैप को, और इसको भी फ़िलहाल बंद कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो आपने देखा हैवल्स के गीज़र ने किस तरह से परफॉर्म किया, अब हम करेंगे Racold के गीज़र को टेस्ट। Racold का गीज़र चलने के लिए बिल्कुल तैयार है, तो सबसे पहले इसको ऑन ही कर लेते हैं, बाकी बातें करेंगे बाद में। तो यहाँ पर ये हो गया Racold का गीज़र ऑन, और आप देख सकते हो कि रेड कलर का यहाँ पर इंडिकेटर चलता है इसमें, वो भी रिंग टाइप में यहाँ पर लगाया है जैसे हैवल्स में था। लेकिन यहाँ पर फ़र्क सिर्फ इतना है कि जो Racold का गीज़र है उसमें हीटिंग मोड रेड कलर से दिखाते हैं ये, और जब कट ऑफ होगा तो कलर यहाँ पर चेंज होगा। और यहाँ पर एक बार देखें आप, 230 की सप्लाई है, इसको भी हम 230 के आसपास ही टेस्ट करने वाले हैं। और इसका लोड आप देखिए दोस्तों 3080 के आसपास चलता हुआ, सबको हमने 230 पर चलाया और आप देख रहे हैं बिल्कुल सभी की परफॉर्मेंस। और इसमें भी आप देख पा रहे हैं कि 230 पर ये कितना लोड ज़्यादा ले रहा है, 3000 वॉट से है 3000 वॉट का ही, लेकिन स्लाइटली थोड़ा ऊपर ले रहा है। तो पानी को मेरे हिसाब से गर्म भी एफिशिएंसी मतलब इसकी बाकियों से थोड़ी सी ज़्यादा मिलने की उम्मीद है। और ये जो मॉडल है Racold का, इसके बारे में आपको कुछ बताऊं क्योंकि इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो आपको ज़रूर जाननी चाहिए। Racold का ये ALTRO i plus मॉडल है, लेटेस्ट लॉन्च हुआ है, 3 लीटर कैपेसिटी में है, इंस्टेंट गीजर है, 3 किलो वाट का लोड लेता है, मीटर पर आपने देख लिया है। Colour changing LED ring light के साथ आता है, जो आपको वैसे तो सभी में मिल जाती हैं। यहाँ पर आपको एक मेन फीचर मिलता है जो बाकी इंस्टेंट गीजर्स में आपको नहीं मिलता, वो है टेम्परेचर कंट्रोलिंग का नॉब। और यहाँ पर इसको हम बिल्कुल फुल के ऊपर ही सेट करके चला रहे हैं क्योंकि जो बाकी गीजर है वो बाय डिफ़ॉल्ट फुल पे ही चलते हैं। हालांकि इसमें ऑप्शन है कि आप इसको कहीं भी एडजस्ट करके चला सकते हो, बट हमने फुल पे रखा है। और दोस्तों यहाँ पर इनर टैंक जो है इसका वो स्टेनलेस स्टील का है। वैसे तो आपको सभी में स्टेनलेस स्टील के ही मिलेंगे और कॉपर का ही हीटिंग एलिमेंट मिलेगा, लेकिन बजाज वाले में था एक कोटिंग उसके ऊपर की गई थी। और ये सब कुछ आप इस वीडियो में देख सकते हो जिसका थंबनेल आपके स्क्रीन के ऊपर फ्लैश कर रहा है कि Racold के इस गीज़र का INSIDE VIEW क्या है, किस क्वालिटी का मतलब टैंक है, एलिमेंट है, सब कुछ आपको दिख जाएगा। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रखा है मैंने। उसके बाद खास बात इसमें एक और है, इस गीज़र की इंस्टॉलेशन और कनेक्टिंग जो पाइप्स होते हैं वो ब्रांड की तरफ से फ्री प्रोवाइड किए जाते हैं, डब्बे में नहीं आते हैं। जब इंस्टॉलेशन के लिए पर्सन आता है वो साथ में लेके आता है। इसकी भी जो आउटर बॉडी है वो प्लास्टिक की है, जो शॉक प्रूफ और रस्ट प्रूफ रहती है। इसमें भी सेफ्टी वॉल्व लगा हुआ मिलेगा आपको। वारंटी और प्राइस की अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर दोस्तों ये भी लगभग लगभग चार हज़ार रुपये के आसपास आपको मिल जाएगा, लेकिन प्राइस जो है वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होते रहते हैं। तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दूंगा, अगर आपको ये गीज़र अच्छा लगे और लेना चाहो आप तो वहाँ से करंट प्राइस चेक करके इसको खरीद सकते हो आप। वारंटी की यहाँ पर अगर हम बात करें तो Racold का जो ये गीज़र है दो साल की प्रोडक्ट वारंटी के साथ आता है, यानी कि थर्मोस्टेट वगैरह जो भी है दो साल के लिए आप वारंटी में है वो सारी चीज़ें। और जो इनर टैंक की वारंटी है वो बाकियों की तरह पाँच साल की है। और इस गीज़र को चलते हुए आप देख सकते हो लगभग तीन मिनट का समय पूरा होने वाला है और जो सप्लाई है वो कांस्टेंट हमने 230 के आसपास ही रखी है और लोड भी ये उतना ही लगभग ले रहा है तीन हज़ार सत्तर अस्सी के आसपास। तो यहाँ पर अब मैं तैयार हूँ, जैसे ही ये इंडिकेटर अपना कलर चेंज करेगा तो मैं यहाँ पर स्टॉप वॉच को स्टॉप कर दूंगा और अब हमें पता लग जाएगा कि कौन सा गीज़र आपस में बेस्ट है या क्या एफिशिएंसी है किसकी। तो यहाँ पर दोस्तों अब ये देखना काफ़ी दिलचस्प रहने वाला है क्योंकि बजाज और हैवल्स ने लगभग सेम टाइम पे ही कट ऑफ किया था। अब देखते हैं कि ये वाला गीज़र कितना टाइम लेता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये लो, तो यहाँ पर दोस्तों मतलब कमाल ही हो गया। मैं भी मतलब एक तरह से सरप्राइज हूँ कि सभी गीज़र ने लगभग इतना ही टाइम लिया, एक आधे सेकंड का फ़र्क यहाँ पर पड़ा है, लेकिन सभी गीज़र ने एक ही टाइम लिया है लगभग तीन लीटर पानी को गर्म करने में। तो आप समझ सकते हो कि परफॉर्मेंस वाइज ये सारे कितने बेटर हैं। और जैसे कि ब्रांड्स की अगर मैं बात करूँ तो Racold है, हैवल्स है, बजाज है, तो इनका तो क्या ही कहना। तो अब आते हैं टेस्टिंग जो हमने करनी है उसके ऊपर। तो यहाँ पर हमें पता लग गया टाइम इसने कितना लिया है। तो अब आते हैं यहाँ पर बिजली की जो कंजम्पशन करी है इसने वो 0.18 करी है, हैं बाकियों में हमने देखा था 0.17 थी आई थिंक, तो यहाँ पर इसने एक पॉइंट ऊपर की है और समय इसने उतना ही लिया है। अब देखते हैं पानी को इसने कितना गर्म किया है। तो यहाँ पर मैं टैब ऑन कर रहा हूँ और यहाँ से जो पानी आएगा उसका टेम्परेचर हमें वहाँ पे मिल जाएगा। तो आप देखिए कितना ज़्यादा यहाँ पर पानी इसने गर्म कर दिया है। मुझे ऐसा लग रहा है कि बाकियों से ज़्यादा करा है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर भाप उठ रही है। और मीटर के ऊपर जो रीडिंग है, हाँ बिल्कुल ये मतलब साफ साफ आपको मीटर के ऊपर दिखेगा कि Racold के गीज़र ने बाकियों से ज़्यादा तेज पानी गर्म किया है। और आप देख सकते हैं 84 के आसपास यहाँ पर आपको रीडिंग मिल रही है, 83.9 मैंने यहाँ पर रीडिंग देखी है और आपने भी देखी होगी। और जैसे जैसे पानी इसमें से निकलता चला जा रहा है और ठंडा पानी अंदर जा रहा है तो आप देख सकते हैं टेम्परेचर वापस जा रहा है। लेकिन दोस्तों बहुत बेटर परफॉर्मेंस यहाँ पर मिलती हुई Racold के गीजर से, मतलब इसका ऑटो कट ऑफ फीचर बहुत ज़्यादा ऊपर जाके काम कर रहा है। और ये चीज़ आपको बेनिफिट देती है क्योंकि आप देखिए ये दोबारा से हीटिंग मोड के ऊपर आ गया, तो इसीलिए क्योंकि इसके अंदर अब ठंडा पानी मिलने लगा है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि जो लोड है वो लगभग इकतीस सौ वॉट के आसपास चल रहा है रनिंग कंडीशन में, और जो इनपुट सप्लाई है वो 230 के आसपास बनी हुई है। तो मतलब बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस मैं कह सकता हूँ इस गीजर से मिलती हुई। और पानी अभी भी आप देखिए, हो सकता है वीडियो में आपको दिख रहा है या नहीं दिख रहा, लेकिन अभी भी पानी में से बहुत ज़्यादा मतलब भाप उठती हुई। तो बहुत ही बेहतरीन यहाँ पर परफॉर्मेंस हमें मिली है। हालांकि सभी गीजर से बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मिली है, बट Racold ने थोड़ा सा स्लाइटली बेटर परफॉर्म किया है। इसका जो ऑटो कट ऑफ वाला टेम्परेचर है वो बाकियों से काफ़ी ज़्यादा ऊपर हमें मिला है। अब यहाँ पर Racold के गीज़र को भी हम उतनी ही देर के लिए चलाएंगे, यानी कि ये बाल्टी को हम पूरा भरने वाले हैं, 25 लीटर की ये बाल्टी है, और फिर हम देखेंगे कि रनिंग कंडीशन में ये एवरेजली किस टेम्परेचर के ऊपर पानी प्रोवाइड करता रहता है। बाकियों में हमने देखा था, अब हम इसमें भी देखेंगे। तो फिलहाल यहाँ पर जो रीडिंग है वो लगभग 29.5 के आसपास मुझे दिख रही है, और अब ये इससे ऊपर जाती है, नीचे आती है, ये सब कुछ हम अभी लाइव ही देख लेंगे क्योंकि काफ़ी टाइम लगेगा, लगभग 3 से 4 मिनट लगते हैं बाल्टी को भरने में। तो ऐसे में ये सारी चीज़ें लाइव आप रिकॉर्ड हो रही हैं देखते हुए। अब दोस्तों ये वीडियोज़ हम बनाते क्यों हैं? ये इसीलिए बनाते हैं ताकि आपको लगभग आइडिया मिल जाए कि आप कौन सा गीज़र लेंगे तो किस तरह की परफॉर्मेंस आपको मिलेगी, ताकि आपका जो बाइंग डिसीजन है वो थोड़ा सा इजी हो जाए। और अगर आपको इनमें से कोई भी प्रोडक्ट अच्छा लग रहा है तो उसके लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप वहां पर जाकर इनको परचेज़ कर सकते हैं, इनके बारे में बाकी डिटेल्स देख सकते हैं। अच्छा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको बाकी वीडियोस के भी लिंक मिलेंगे जिसमें हमने इनकी अनबॉक्सिंग की है, मतलब इसके जितने भी फीचर्स हैं, अलग-अलग वीडियोस आपको मिल जाएंगे, तो उनको भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर टेम्परेचर मीटर के ऊपर मैं देख पा रहा हूँ 30 डिग्री से ऊपर 30.4 डिग्री सेल्सियस से पानी आता हुआ, तो यानी कि बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मैं इसको कह सकता हूँ। तो हालांकि बजाज वाला भी 30 डिग्री के आसपास कांस्टेंट पानी दे रहा था। और एक बात आपने नोट करी हो तो बजाज और इसकी जो परफॉर्मेंस है ना रनिंग में, वो मिलती हुई, और वाटेज भी आप देख सकते हो वो भी 3000 से ऊपर चल रहा था, ये भी 3000 से ऊपर चल रहा था, लेकिन हैवेल्स वाला थोड़ा सा कम चल रहा था 3000 वाट से ही। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं 30 डिग्री से कांस्टेंट पानी काफ़ी देर से आ रहा है। हालांकि बाल्टी अभी लगभग आधी होने को है, लेकिन हम पूरी जब तक भर जाएगी तभी देखेंगे कि एवरेजली कितने डिग्री पर इसने पानी को प्रोवाइड किया है। और यहाँ पर जैसे कि मैंने बाकियों में देखा तो 30 डिग्री बहुत अच्छा मतलब पानी होता है। पानी में अगर काम करना है, किचन में बर्तन वगैरह धोने हैं, कपड़े धोने हैं या किसी भी तरह का कोई भी काम करना है तो इस टेम्परेचर के ऊपर हम कर सकते हैं। हाँ, ये वाला जो पानी होता है 30 डिग्री का, इससे कुछ लोग तो नहा भी सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा आपको ठंडा फील हो सकता है। नहाने के लिए 40-45 डिग्री वाला पानी थोड़ा सा ठीक रहता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखते हुए परफॉर्मेंस बहुत अच्छी यहाँ पर मैं कह सकता हूँ। बाकी आपको कैसी लग रही है परफॉर्मेंस इन गीजर्स की, आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में, और आपको हमारी ये वीडियोस कैसी लगती हैं इसके बारे में भी आप अपने विचार ज़रूर दीजिएगा, ताकि आगे भी हम ऐसी वीडियोस बनाते रहें। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि काफ़ी टाइम से जो टेम्परेचर है वो 30 के ऊपर कांस्टेंट है, तो हम कह सकते हैं कि ये बहुत मतलब जैसे बजाज वाले ने परफॉर्मेंस दी वैसे ही लगभग ये भी परफॉर्म कर रहा है। और पानी का जो टेम्परेचर था, ठंडा पानी जो इसके अंदर जा रहा है वो 13.5 के आसपास आप कह सकते हो, और यहाँ पर उसको ये लगभग लगभग 16-17 डिग्री अप करता हुआ गीज़र।
तो यहाँ पर दोस्तों देखिए कि बाल्टी भरने ही वाली है और आप देख सकते हैं इस गीजर ने मतलब एक मेंटेन किया है टेम्परेचर को 30.5 के आसपास, यानी कि 30 से नीचे एक बार भी मैंने रीडिंग को नहीं देखा है। तो मतलब बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मैं इस गीजर की कह सकता हूं। और बात करूं मैं बजाज के गीजर की, तो इसने भी बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस दी थी, लगभग 30 डिग्री के आसपास इसने आ, हमें पानी दिया था, लेकिन इसमें एक बार हमें 29 का मिला रीडिंग, लेकिन फिर भी 30 डिग्री के आसपास इसने पानी दिया। इसने 28.5 के आसपास पानी दिया और ये आप देख पा रहे हो जो 30 से प्लस चल रहा है। और आप देख सकते हो कांस्टेंट जो सप्लाई है वो भी 230 के आसपास ही हमने रखी हुई है। तो यहाँ पर मतलब हमने बिल्कुल एक ही तरह से इनको टेस्ट किया है और आपने देखा कि किस तरह से ये अलग अलग गीज़र परफॉर्म करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों बाल्टी जो है वो भर चुकी है, मैं यहाँ पर इसको बंद कर लेता हूँ और इस गीज़र को भी बंद कर देता हूँ। तो चलिए अब बात करते हैं कंक्लूजन की। तो यहाँ पे आपने इन सबकी परफॉर्मेंस देख ली है, तो मैं यहाँ पर आपको ये कहना चाहता हूँ कि हमने इन सबको टेस्ट किया है बारी बारी से, सब कुछ यहाँ पर देखा है और इनका हीटिंग टाइम बिल्कुल सेम रहा, पावर कंजम्पशन लगभग बिल्कुल सेम रही और जो पानी का टेम्परेचर था रनिंग में वो भी मैं कहूँगा बिल्कुल सेम ही लगभग रहा, लेकिन इसने एक या डेढ़ डिग्री कम पानी दिया टेम्परेचर, बट इसको बहुत ज़्यादा मैं यहाँ पर नहीं समझता क्योंकि एक डिग्री का तो आपको पता भी नहीं लगता। लेकिन उसकी वजह क्या थी, ये जो सॉरी गीज़र है इसने थोड़ा सा लोड कम लिया बाकियों के मुकाबले, इस वजह से उसने पानी को मतलब हीटिंग एफिशिएंसी के ऊपर फर्क पड़ता है लोड का, तो ऐसे में बाकियों में जो है वो आपको थोड़ा सा अच्छा परफॉर्मेंस दिखा। बहरहाल ये तीनों ही गीज़र बहुत बेटर हैं, क्वालिटी इनकी बहुत अच्छी है, आप इनको ले सकते हैं। इनमें से कोई भी आपको अच्छा लगे तो आप ले सकते हैं। ये प्राइस में थोड़ा सा कम है, ये भी आप ध्यान रखें, ये दोनों इससे महंगे हैं। तो यहाँ पर आपने सब कुछ लाइव देखा। एक और चीज़ है बहुत ही मतलब बहुत काम की जो चीज़ मुझे लगी, हो सकता है आपके भी काम की हो, मैं बताना और या दिखाना ही चाहूँगा। तो ये जो थ्री पिन सॉकेट है ना, ये Racold में आपको मिलेगा कंपनी की तरफ से लगा हुआ, लेकिन बाकियों में जो है वो आपको नहीं मिलता है। ये हमने अपनी तरफ से लगाए हुए हैं, ये ये सिर्फ तार देते हैं, सॉकेट नहीं देते हैं। हैवल्स वाले भी नहीं देते, बजाज वाले भी नहीं देते, लेकिन Racold वालों ने अगर पैसे लिए हैं ना तो माल दिया है। तो ऐसे में ये भी एक छोटा सा पॉइंट है, ठीक है पचास साठ रुपए का आता है, लेकिन भाई आता तो है ना। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और यस अच्छा ही लगा होगा। आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर करते जाइएगा। और जो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिए हैं इनके वीडियोस के, उनको भी आप ज़रूर चेक कीजिए, उससे आप और अच्छे से समझ पाओगे इनके INSIDE VIEW को देखकर, इनकी परफॉर्मेंस को और इनके बारे में और ज़्यादा डीपली समझ पाओगे कि किस तरह से इंस्टेंट गीजर्स में कंपनियां सामान लगाती हैं, क्या क्वालिटी को मेंटेन करती हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे किसी और वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू दोस्तों।